कोयला घोटाले में पूर्व प्रधानमंत्री Manmohan Singh की मुश्किलें बढ़ती दिखाई दे रही हैं। सीबीआई के स्पेशल कोर्ट ने पूर्व प्रधानमंत्री Manmohan Singh को आरोपी के तौर पर सम्मन किया है। जिस समय कोयला घोटाला हुआ था, उस समय तत्कालीन प्रधानमंत्री के पास कोयला मंत्रालय का भी प्रभार था। Manmohan Singh के अलावा उद्योगपति कुमार मंगलम बिड़ला, पूर्व कोयला सचिव पीसी पारेख और तीन अन्य को भी आरोपी के तौर पर सम्मन किया गया है। अदालत ने आपराधिक साजिश, विश्वासघात और भ्रष्टाचार रोकथाम कानून के प्रावधानों के तहत छह लोगों को 8 अप्रैल को तलब किया है। अदालत ने मामले में आरोपियों के तौर पर मैसर्स हिंडाल्को, इसके अधिकारियों शुभेंदु अमिताभ और डी भट्टाचार्य को भी तलब किया है।
जो आ, कोल की या कोयले की खानों का वितरण है उसकी सारी प्रणाली को उन्नीस सौ तिरानवे से लेकर 2009 तक अपने संज्ञान में लिया था और उच्चतम न्यायालय ने ना पूर्व प्रधानमंत्री डॉक्टर Manmohan Singh ना किसी यूपीए के अधिकारी के खिलाफ कोई भी टिप्पणी की थी। अब आ, कोई निचली अदालत किस कारण से आ, किस निष्कर्ष पर पहुँची है वो तो फैसले को अपने संज्ञान में लेने के बाद ही पता चलेगा।
ना वो हर समय कोई ना कोई, ये बात सही है, वो ईमानदार आदमी, लेकिन ईमानदार आदमी जो है वो नीचे कोई गड़बड़ हो रही है तो प्राइम मिनिस्टर थे तो उसको देखना था उनको।
देखिए, व्यक्ति महत्वपूर्ण नहीं है, व्यवस्था महत्वपूर्ण है और हमको लगता है कानून और जो अंग है सरकार के वो अपना काम करे, ये बड़ा आवश्यक है।
कोयला का घोटाला कांग्रेस ने किया हुआ घोटाला है और इसीलिए वो आज भी उनकी मानसिकता वही है। इसलिए पारदर्शी तरीके से कोयले का और दूसरे खदानों का और स्पेक्ट्रम का हम नीलाम कर रहे हैं, उसका वो जमकर विरोध कर रहे हैं।
मैं ये समझती हूँ कि इसका पूरा क्रेडिट पार्लियामेंट को दिया जाना चाहिए, क्योंकि यदि ये मामला संसद के दोनों सदन में जोरदार तरीके से नहीं उठता तो शायद ये लोग ऐसा डिसीजन नहीं लेते।
पिछली सरकार के समय जो घोटाले हुए, उस समय पिछली सरकार के मंत्री ये कहा करते थे कि जीरो लॉस हुआ है, चाहे वो कोयला घोटाला हो चाहे स्पेक्ट्रम घोटाला हो। और पिछली बोली के दौरान ये देश ने भी देखा है कि जो अनुमान सीएजी ने लगाया था उससे कई गुना ज्यादा रकम उन आवंटन से और अब बोली से जो अंतर दिखता है वो अपने आप दिखता है कि लाखों करोड़ रुपए के घोटाले उस समय हुए।
इस बात को तो मैं मान के चलूँगा कि हिंदुस्तान में कोई ऐसा व्यक्ति होगा जो सोचता होगा कि Manmohan Singh जी कोई ऐसा काम उन्होंने किया होगा जो गलत हो। मैं नहीं समझता कि कोई भी हिंदुस्तान में ऐसा व्यक्ति है जो सोचता है। लेकिन अगर अदालत ने उनको समन्स दिया है तो उसकी हम उसका मान करते हैं। नहीं, मैं कोई ऐसा प्रश्न चिन्ह उठाना नहीं चाहता और किसी के ऊपर कोई आरोप नहीं लगाना चाहता, लेकिन इतना जरूर कहूंगा कि प्रधानमंत्री एक ऐसे व्यक्ति हैं जो अपने पद से उठकर देश के भविष्य को सामने रखते हुए निर्णय लेते थे और मैं इस बात का मुझे परिचय है। और कभी उन्होंने ऐसा हमें आज तक, हम भी मंत्री थे उस मंत्रिमंडल में, कभी उन्होंने ऐसा आज तक हमें नहीं कहा कि कोई गलत काम करो।
खबरों की दुनिया में आइए, हमारे साथ कहीं भी और कभी भी जुड़िए। हम मिलेंगे Facebook पर, हम दिखेंगे यूट्यूब पर, हमें फॉलो कीजिए Twitter पर। खबरों के साथ बने रहिए रात दिन।